जय हिंद दोस्तों, आज वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखना, क्योंकि आज हम एक ऐसा विषय के बारे में जानेंगे जिससे लाखों लोगों की जान बच सकती है। हम खुश रहना तो चाहते हैं लेकिन खुश हो नहीं पा रहे, तो इसका वजह कहीं हमारा बॉडी तो नहीं है। देखो, कई बार दूसरे वजह से भी हमें दुख होता है, जैसे कि रिलेशनशिप को लेकर कहीं आपका ब्रेकअप हो गया किसी अपने को खोने की वजह से, तो वो अलग बात है। लेकिन बॉडी से अगर हो रहा है तो ये अलग बात है। एक स्टडी के मुताबिक 50% दुख के जड़ हमारे शरीर के कारण होते हैं जो हम पकड़ नहीं पाते हैं। हम खुश रहना तो चाहते हैं, तो खुशी के लिए हमारा मन भी तो शांत होना चाहिए, और मन को शांति तभी मिलते हैं जब हमारी बॉडी प्रॉपर वे में रोज detox होते हैं। और बॉडी को डिटॉक्सीफाई करने के लिए शरीर को टाइम भी तो देना पड़ेगा। और अब देखना, कुछ लोग कहते हैं मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बहुत बिजी आदमी हूँ, मतलब ऐसा बिहेव करते हैं मानो वो ही देश का प्रधानमंत्री है। अरे प्रधानमंत्री भी अपने शरीर को टाइम देती है। और उन लोगों से पूछना, कभी तुम काम किस लिए करते हो, बिजी हो तो फिर किसके लिए बिजी हो, खुद के लिए ही ना। तो खुद के शरीर के लिए अगर टाइम नहीं है तो फिर किसके लिए टाइम है। उन्हीं लोगों को देखना डिबेट करके 2-3 घंटा खराब कर देते हैं। डिबेट भी अजीब टाइप के होते हैं। मोदी जी बहुत भला आदमी है,
अरे तुम तो कितने अच्छे हो।
पीछे एक बंदा सर झुकाए बैठे, नहीं नहीं केजरीवाल अच्छा है। बीच में से एक बंदा उठ के कहते हैं
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
अब डिबेट चल रही है। मतलब पूरा दुनिया भर की खबर इन लोगों को मालूम है। इनसे पूछो खुद के शरीर के बारे में क्या जानते हो, कुछ भी नहीं। हाई बीपी की गोली खा रहे हो, बॉडी में चर्बी जमी हुई है, पूरा बॉडी टॉक्सिक हो चुका है, और बातें करते हो पॉलिटिक्स की, देश सुधारने की। अबे खुद के शरीर को तो पहले सुधार लो, बाद में देश को सुधारना। और एक चीज़ हॉनेस्टली बता रहा हूँ, आपने इस वीडियो को चूज़ किया है ना, यही काफ़ी है। कम से कम थोड़ा सा ही सही आप अपने हेल्थ को लेकर क्यूरियस तो हो, और जो अपने हेल्थ को लेकर क्यूरियस है वो किसी ना किसी तरीके से अपने देश को मदद कर ही रहा होगा। तो अब टॉपिक पे आते हैं, बॉडी में अगर टॉक्सिन जमी हुई है तो कैसे समझेंगे। देखो, बॉडी में टॉक्सिन जम जाना आज के टाइम पे एक नॉर्मल चीज़ है, क्योंकि हमारा जो लाइफस्टाइल है और जो चीज़ हम खाते हैं, इन सब चीज़ों में जो हमारे शरीर को टॉक्सिक बनाने वाला सब्सटेंस रहते हैं, इनसे हमारा बॉडी टॉक्सिक होते रहते हैं। अब कर भी क्या सकते हैं हम, खाना तो जो मिलता है वही खाना पड़ता है, इसलिए हमारा बॉडी टॉक्सिक भी होते रहते हैं। देखो, बॉडी टॉक्सिक होने का कई सारे कारण होते हैं, जैसे कि हमारा लाइफस्टाइल, कहाँ पे हम रहते हैं और उस जगह पे पॉल्यूशन कितना है, क्या खाते हैं, पानी ठीक से पीते हैं कि नहीं, नींद पूरा हो रहा है कि नहीं, कितना अमाउंट में पैकेजिंग फूड खाते हैं, इन्वायरमेंटल इशू, इन सब वजह से हमारे बॉडी टॉक्सिक होते रहते हैं, जो बाद में जाके खतरनाक बीमारी के रूप ले लेते हैं। खेतों में जो कीटनाशक स्प्रे किया जाता है वही सब्जी अनाज हम खाते हैं। एक्सपर्ट्स के माने तो बच्चे अपने आईक्यू लेवल खो रहा है। हु के मुताबिक कीटनाशक, घास मारने की दवा, राउंड अप, अननेचुरल तरीके से प्राणियों को मेडिसिन दे के बड़ा करना, पानी में जहरीले पदार्थ होना जिससे मछलियाँ टॉक्सिक हो जाती है, और ये सब चीज़ हम खाते हैं तो हमारे बॉडी में भी टॉक्सिन जम जाता है। और भी कुछ चीज़ें हैं जैसे कि पैकेजिंग फूड, शैम्पू।
मेकअप के सामान, बॉडी लोशन, इन सब चीज़ों में भी पैराबेन, फॉर्मालिन, फेनोस्काइथेनॉल रहते हैं, जो बच्चों के लिए जानलेवा साबित हो सकते हैं। यहाँ तक कि टूथपेस्ट में भी काफ़ी सारे हार्मफुल चीज़ रहते हैं। टूथपेस्ट में तो लिखा ही होता है कि छः साल के नीचे के जो बच्चे हैं वो इसे इस्तेमाल ना करें। अब सोचो छः साल के बच्चे में और आठ दस साल के जो बच्चे हैं उसमें क्या ही डिफरेंस होगा। अगर छः साल के बच्चे को हार्म कर सकते हैं तो आठ दस साल के बच्चे को भी हार्म करेगा, यहाँ तक कि एक एडल्ट को भी नहीं छोड़ेगा। तो ये सब वजह से हमारी बॉडी टॉक्सिक होते रहते हैं। अगर ठीक से detox नहीं करते हैं तो इससे और भी बीमारी दिखाई पड़ते हैं। देखो, किसी भी चीज़ को एक दो बार इस्तेमाल करते हो तो तुरंत साइड इफेक्ट नहीं दिखेगा। ये सब चीज़ इस्तेमाल करते करते हमारी बॉडी टॉक्सिक होते रहते हैं और धीरे धीरे खतरनाक बीमारी हमारे शरीर में जगह बना लेते हैं। और हम लोग पहले इन सब चीज़ों को छोटा समझ के इग्नोर कर देते हैं। ये सब छोटा चीज़ नहीं है, इन सब चीज़ों से ही लोगों की ज़िंदगी और मौत का सवाल बन जाती है। एक इंसान एवरेज रोज सात लाख टॉक्सिक चीज़ों के कॉन्टैक्ट में आते हैं। आप एक रेस्टोरेंट में बैठ के डिलीशियस खाना खा रहे हो या फिर शैम्पू से नहा रहे हो, पॉल्यूटेड जगह पे सांस ले रहे हो, एक एक छोटे काम में भी हमारी बॉडी में टॉक्सिन जा सकते हैं। इससे होने वाले बीमारी फॉगी ब्रेन मतलब स्ट्रेस, डिप्रेशन, मेमोरी लॉस, सोचने समझने की एबिलिटी कम जाना, बालों का झड़ना, थकान महसूस होना, वजन बढ़ जाना, मुंह से बदबू आना, ये सब शॉर्ट टर्म में दिखाई पड़ता है। और लॉन्ग टर्म में टॉक्सिन हमारे एंजाइम को ख़राब कर देते हैं, जिससे हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन कम होने लगते हैं और डाइजेशन ठीक से नहीं होगा, पेट में गैस बनेगा, कॉन्स्टिपेशन होगा, इससे ख़राब बीमारी और क्या हो सकता है। इसके बाद एसिडिटी होगा, भूख नहीं लगेगा, त्वचा में पिंपल, एंजिमा ये सब नजर आ जाएगा, आर्थराइटिस मतलब joint pain, blood sugar imbalance, blood pressure increase होगा, आंखों के नीचे कालापन, यह तक कि कैंसर भी हो सकता है। तो ये सब बॉडी टॉक्सिक होने पर दिखाई पड़ते हैं। अब बॉडी को detox कैसे करेंगे? रोज बॉडी को detox करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम एक ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड के बारे में जानेंगे। इस मेथड का नाम है oil pulling, आपने शायद सुना होगा। ये एक ट्रेडिशनल इंडियन आयुर्वेदिक मेथड है और आपको जान के खुशी होगी कि ये सबसे कम पैसा लगने वाला एक मेथड है और आप बिना मेहनत के ये कर सकते हो। अब सुबह उठ के खाली पेट में थोड़ा सा ऑयल, जो खाने का तेल है, वो मुंह में लेके 10 मिनट कुल्ला करके फेंक दो। या पर आप सरसों का तेल, कोकोनट ऑयल या फिर सनफ्लावर ऑयल यूज़ कर सकते हो। सुबह उठ के एम्प्टी स्टमक में दो चम्मच तेल मुंह में लेके 10 मिनट तक कुल्ला करते रहो। आप दूसरा काम करते हुए भी ये कर सकते हो। आप बाहर या फिर किसी ऑफिस में काम करते हो तो आप जाते जाते भी ये कर सकते हो। इसके कई सारे बेनिफिट्स है। मुंह में जो बैक्टीरिया रहते हैं, बॉडी में जो टॉक्सिन्स रहते हैं, इन सब गंदगी को क्लीन करते हैं और इसके साथ साथ हमारे मुंह से बदबू को भी हटाते हैं। ये डाइजेशन में भी हेल्प करते हैं और आपको फ्रेशनेस महसूस कराता है। इससे हमारे दांतों की प्रॉब्लम भी ठीक हो जाती है। oil pulling मेथड के साइंटिफिक एविडेंस के मुताबिक मुंह में जो ओरल प्लाक जम जाता है उसको भी रिमूव कर देते हैं। ओवरऑल oil pulling body को detox करने के लिए और मुंह से गंदगी को हटाने के लिए एक बेस्ट मेडिसिन है। मैं पर्सनली कई महीनों से oil pulling कर रहा हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है, इसलिए मैंने सोचा मेरे दोस्तों के साथ भी ये शेयर किया जाए। और ये करने के बाद मेरी बॉडी में टॉक्सिन लगभग ना के बराबर है और इस मेथड के कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है।
और बॉडी को detox करने का और भी कुछ तरीका है तो वो अलग वीडियो में जानेंगे। आप इस वीडियो को फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर देना, उनको भी काम आ जाएगा। और आप लोगों की मदद से काफ़ी सारे लोग इस चैनल तक पहुंच पाया है, तो आप लोगों को मैं थैंक यू कहना चाहूँगा इस चैनल के साथ जुड़ने के लिए। और बॉडी को detox करने का कुछ और भी ज़रूरी चीज़ है जो अलग वीडियो में जानेंगे। वो वीडियो कंप्लीट होने के बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आया और इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कर देना और आपके प्रॉब्लम के बारे में कमेंट में बताना, और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, अगर ऑलरेडी करके रखे हो तो करने की ज़रूरत नहीं है। तो जल्दी मुलाकात होगी दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए हेल्दी रहो, स्वस्थ रहो। Thank you so much, wish you all the very best.